नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubah.org www.naysubah.org असलाम अलेकुम नई सुभा के इंडिपेंडिन्ट लिविंग प्रोग्राइम के और्डियो लेर्निंग टिटोरियल्स के साथ मैं हूं मिस्तुरानी आज हम बनाना सीखेंगे चिकन बिर्यानी चिकन बिर्यानी बनानी के लिए हमें जिन अज़्जा की जरूरत है उन में शामिल है चिकन आधा किलो, चावल आधा किलो, पानी हस्ब जरूरत हरा धनिया एक गड़ी, पोदीना एक गड़ी, हरी मिर्चे छे से साथ अदर्द, लेसर अदरक वेस्ट वन टेबल स्पून प्याज एक अदर्द भारिक कटी हुई, टिमार्टर आधा पाउ, क्यूप्स में कटे हुए, दही, आधा पाउ, तेल, एक कप, साबत गरण मसाला, टूटेबल स्पून, जीरा वन टेबल स्पून, पिसी लाल मिर्च, टूटेबल स्पून, पिसे धनिया, टूटेबल स्प वन टेबल स्पून, लीमू एक अदद, तरकीब, सबसे पहले आप चाबलों को भीगो दें, अब एक पतीरी लें, उसमें हाफ कप ऑल डालें, उसे गरम कर लें, और फिर बारीक कटी हुई प्यास डालें, और उसे गोल्डन ब्राउन कर लें, अब इसमें आप टिमाटर डाल और इसे पांच मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लें, फिर आप इसमें तमाम पिसे हुए मसाले, हरा मसाला, दही, चिकन क्यूब या चिकन पॉडर डाल कर चम्चे से इसे अच्छे से मिक्स करें, फिर आप इसे मज़ीद 10 मिनट के लिए ढख कर पकने के लिए रख दें, जब दही का पानी खुश्क हो जाए तो आप इस पतीली को चूले से उतार लें, अब आप भीगे हुए चावलों का पानी चेंज कर लें और इसमें नया पानी भर लें, अब आप एक पतीली में चावल, नमक और ओल डाल कर इसे बॉयल होने रख दें, याद रहे कि पानी चावलों से एक इंच उपर हो, जब चावलों में बबल जाने लगें और इसका पानी खुश्क हो जाए तो इसे चूले से उतार लें, अब आप किसी ठाली में आधे चावल निकाल लें, उसके बाद आप चिकन का सालन पतीली वाले चावलों में डाल दें, फिर उसके चीली पर ढखन ढख कर 15 मिनट के लिए दम पर रख दें, आपकी मज़ेदार चिकन बिर्यानी तैयार है, इसे आप प्रायते और सलात के साथ सर्फ कर सकते हैं, ये थी हमारी आची रेसिपी, अगली रेसिपी में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्ला हाफिज, ये जराय इस्तमार कीजिये